Hello everyone, इस रीडियो में हम डिस्कस करेंगे G20 के बारे में, उसका सारा पार्ट, स्टार्टिक, करंट और हिस्ट्री, सब कुछ हम इसमें डिटेल में डिस्कस करेंगे G20 बेसिकली है क्या? G20 ग्रूप है 20 नेशन्स का, जिसमें 19 नेशन्स है और एक European Union है इसका काम क्या है? इसका काम है global economic concerns जैसे कि international financial stability को address करना या फिर greenhouse gas emissions के address करना और sustainable development को address करना जो G20 के नेशन्स हैं वो पूरी world economy के 85% बन दे हैं और 75% of world trade इनी नेशन्स से चलता है और 66% of world population भी इनी 20 नेशन्स में रहती है G20 create कब वो था? सबसे पहले G20 create वो था 1999 में क्योंकि वहाँ बहुत सारे उस time में global economic problem शेरी थी तो उस time पर एक need फील हुई कि हमें कैसी summit बनानी चाहिए जिसमें सब कोई मिलकर जो global economic concerns है उनको address किया जाए 2008 से लेकर के हर साल G20 की meeting होते ही है 2008 में first meeting हुई थी और उसके बाद अब regularly हर साल हो ही रही है यह meeting attend किसके द्वारा की जाती है जो भी heads होते हैं हमारी government के जैसे हमारी country में prime minister होते है, USCA president होते है वो इनको attend करते है, finance ministers, union ministers होते है, foreign ministers होते है और जितने भी top officials होते हैं हमारे वो इनको attend करते है जो European union है वो European commission और European central bank के द्वारा represent की जाती है जो G20 की summits होते हैं वो ऐसा नहीं है कि जो 20 nations है वो ही इनको attend कर सकते हैं इसमें guest nations भी invited होते हैं जैसे कि Spain है वो एक permanent guest उसको हमने invite किया था G20 में इसे ही जो summits होते हैं वो open होते हैं पार्टी शर्फिशन के लिए और जो दूसरे nations होते हैं दूसरी international organization जैसे world trade organization होगी international monetary fund होगी और जो भी NGOs होते हैं वो इनको आकर ongoing basis पर या चल्टीवी meetings को attend कर सकते हैं G20 ने 2009 में है बुग गया था कि वो principal forum है global economic and financial cooperation का क्योंकि एक सबसे बड़ा nations का group था जिसमें इतनी बड़ी scale पर economic reforms ली जाती थी और इतने बड़े scale पर global economic concerns को address किया जाता था G20 में एक ट्रॉइका होता है एक ट्रॉइका होता है कि G20 की जो प्रेजिदेंसी होती है वो हर साल rotate होती है जैसके इस बार G20 की presidency 1st of December 2022 में इंडिया के बास आगwed थी इंडिया से पहले वो presidency इंडोनेशिया के पास थी और इंडोनेशिया से पहले वो Italy के पास थी अब इंडिया के बाद रेजिदेंसी Brazil के पास जाहिए जो एक प्रिवियस थी, इंडोनेशिया करंट थी और इंडिया अपकमिंग थी, बट जब से इंडिया के पास Presidency आई गया है, तो ट्रोई का बदल कर क्या हो गया है, इंडिया, इंडोनेशियन, ब्राजल, जिसमें इंडोनेशिया प्रिवियस नेशन है, जिसके पास Presidency थी G20 की, इं साल रोटेट होती है उसी के मैमर्ध के बीच में जैसे G20 के बीच में हर साल G20 के प्रेसिदेंसी रोटेट होती है इसके बारे एक बहुत important point G20 के बारे में कि G20 का कोई भी permanent secretary या headquarters नहीं है जिस साल जिस nation के पास G20 की presidency जाती है उसी साल उसी country के अंदर उसका एक temporary secretary बनता है जैसे इस साल इंडिया के पास G20 की presidency है तो इंडिया के अंदर ही इसका एक headquarter बनेगा जैसे कि New Delhi को साहें तो New Delhi को एक headquarter में convert कर सकते हैं सिरफ एक साल के लिए लेकिन इसका permanent headquarter कहीं पर भी नहीं है जो agenda और work है G20 का वो represent किया जाता है nation का जैसे हमारे nation के head उसको बोलता एक शर्पा जो की represent करता है ऐसी summits में तो हमारे G20 में भी शर्पाज होते हैं तो हमारे इंडिया के G20 के शर्पा कौन है श्रियाविताप काते है जैसे कि हमें बते है कि 2008 से रेगुलर्ली G20 के सम्मित हो रही है हर साथ तो इस बार जो नंबर है वो 18 टाइम 2008 में सम्मित हो रही है न्यू देली में प्रगती मैदान में इंडिया में क्योंकि इस बार जो होस्त है वो इंडिया है 2023 का इंडिया ने अपनी प्रेजिदेंसी कप ली थी इंडिया ने अपनी प्रेजिदेंसी ली थी 1st of December 2022 में और 3rd quarter of 2023 यानि September of 2023 थक इंडिया इसको प्रेजिदेंसी को करेगा जो conclusion होगी बली सब्मिट में G20 प्रेजिदेंस में जब इंडिया के पास G20 की प्रेजिदेंसी थी तो बाली में एक सब्मिट हुई थी जिसमें G20 की प्रेजिदेंसी इंडिया प्रेजिदेंसी इंडिया प्रेजिदेंसी जो को विडोडो यानि the whole earth is a one family इसको बोलेंगे one earth, one family और one future, यह जो है यह theme है इंडिया की G20 की year के लिए, यह एक self-scripture और PIP-based है और कि किस चीज़ पर एंफेसिस करती है interconnectedness of various forms of life यानि कि जितनी भी रहे की lives है अर्थ पे, चाहे वो humans हो, animals हो plants हो, या micro-organisms हो उनके जो significance है अर्थ पर भी और larger cosmos में भी पूरे universe में भी उसको यह emphasize करती है इसमें life के जो full form है lifestyle for environment यह important बन जाती है यह इस phrase को दर्शाती है और यह बताती है कि कैसे environment जो है वो गर उसके लिए हम local state या federal levels पर भी decision ले तो वो एक बहुत बड़े result में change हो सकता है कि छोटी-छोटी level पर हम अगर decisions ले environment को लेकर तो वो एक international level तक जा सकता है और उससे हम एक cleaner, greener और bluer future और bluer earth हम अपती बना सकते है who will organize a G20 summit 2023 in India so the ministry of external affairs reveals that there will be 250 meetings held throughout the nation अभी भी आप लोग news सुन रहे होगे कि आज चन्डीगण में meeting हो याज चन नहीं में आज गुरु गुरा में आज रन ओफ कच में ऐसे करके हम G20 में इस बार 2023 में हमारे ministry of external affairs ने बताए कि 250 meetings होगी जिसमें से 190 वो meetings होगी जिनको जो minister in charge है G20 nations के यानि जो हमारे union ministers है जो हमारे head है nation के यानि prime minister होगे और जो हमारे top officials है और जो बाकी nations के भी है जो nodal ministries हैं जैसे कि health होगी finance, agriculture, energy trade foreign ministers ये सब उनको attend करेंगे और पूरे साल में ऐसा estimate है कि एक लाग से जादा लोग इस G20 की meetings जो होगी 250 meetings throughout the nation उनको attend करेंगे G20 summit 2023 in September India will host more than 200 events in 50 cities in 2023 that will involve government and civil society members and will culminate in a major conference in Delhi G20 summit 2023 in September यानि September में India के पास जब presidency का last मत होगा तब तक 200 से जादा events हो चुके होगे और कितनी cities में होगे 50 cities में throughout the nation हो चुके होगे जिसमें जो last conclusion होगा वो एक major conference के साथ होगा जो कि New Delhi में होगी ताथ हमारे पास list of G20 है ऐसे तो हमारे पास 18th G20 summit चल रही है तेकिन हमें first, previous, current और upcoming ही करनी है जो हमारे पास important है तो जो first G20 summit होई थे वो 2008 में होई थी और वो कहां बर होई थी उसको United States of America ने host किया था जो कि Washington D.C. में होई थी और उस ताइम जो host leader थे वो थे George W. Bush इसमें इतना ही हमारे लिए model है कि जो first meeting वी थे वो 2008 में थी और उसको United States of America ने host किया था as a country उसके बाद जो previous थी यानि 17th नंबर की वो इंडोनेश्या ने help की थी और तब उनके host थे जो को वीडोटो जो कि 2022 में थी उसके बाद जो current है यानि 18th 18th संबर की जो G20 समिट है वो 2023 में इंडिया host कर रहा है कहां पर host कर रहा है प्रगुती मेंदान convention center न्यो डेली में और जो host leader है वो है हमाद प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी इंडिया के बाद जैसे के presidency ब्राजिल के बास आईगे तो जो 19th upcoming event होगा G20 का वो ब्राजिल host करेगा और उस time इंडिया president होगे लूलादा सिल्वा क्योंकि ये recently ही ब्राजिल के president बने 39th number के तो ये कहाँ पर होगी ये भी decided नहीं है और इनकी dates भी decided नहीं है G20 में static, basic, history और current इतना ही important था अगर इसके अलावा भी आप लोगो कुछ भी important लगते हैं तो इसमें add-on ज़रूर करें इसी के उफर as a whole exclusively आपको इस नहीं रहना है कि इतना ही हमें करना और जितना भी current फेर या G20 में add-on होता जा रहा है उसको आपको साफसाथ पढ़ना है अगर इससे related या G20 से related आपको कोई भी doubt है तो आप हमसे पोस्ट सकते हैं Thank you so much